सो हे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो में मैं आपको Doraemon की Real एंडिंग को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। गाइस, Doraemon की इस एपिसोड में Nobita मेंटली रूप से काफ़ी ज़्यादा बीमार रहता है। Nobita की हालत इतनी ख़राब होती है कि वो हमेशा बिस्तर में ही लेटा रहता था। वो किसी से बात नहीं कर पाता था और अपने फ्रेंड्स के साथ खेल भी नहीं पाता था। Nobita के पेरेंट्स इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान रहने लगे थे। Then एक दिन Nobita के फ्रेंड्स ने Nobita को एक डॉल गिफ्ट किया जो कि Doraemon की तरह दिखता था। Nobita उस डॉल यानी Doraemon को देखते देखते इमेजिन करने लगता है कि उसकी लाइफ में Doraemon आ गया और Nobita अब ठीक हो गया है। Doraemon और Nobita मिलकर खेलते थे। Doraemon Nobita को हर मुसीबत से बचाता था और उसे अच्छे अच्छे गैजेट्स भी देता था और Doraemon उसका सबसे अच्छा दोस्त बन गया था। बट गाइज, ये सब बस Nobita की इमेजिनेशन थी। अब Nobita धीरे धीरे पूरा ठीक हो जाता है और जब वह अपने पेरेंट्स से Doraemon के बारे में पूछता है, then Nobita के डैड बोलते हैं कि वो तो बस एक डॉल है, शायद तुमने कोई सपना देखा था। इस बात को सुनकर Nobita को बहुत बड़ा सदमा लगता है और वह अपने आप को गोली मार लेता है। सो गाइज, इस एपिसोड में हमें बस इतना ही दिखाया जाता है। और गाइज, अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो कर लो। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।